नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपनी ही यूट्यूब के चैनल GO vlogs पे। देखिएगा, एक मेल हथेली हमारे पास है विश्लेषण के लिए और इस हथेली में जो हमारी नज़र पड़ रही है ना, दो चीज़ों पे बहुत ज़्यादा पड़ रही है। आप भी सरल तरीके से देखें, एक तो अंगूठे के बनावट पे हमारी नज़र पड़ रही है सीधा सीधा, दूसरा जो आपकी रिंग फिंगर है, आपकी जो है मिडिल फिंगर है, उसके बीच के इस गैप पे हमारी नज़र पड़ रही है, तीसरा हथेली के सूर्य पर्वत पर भी हमारी नज़र अटक रही है और चौथा जो है मणिबंध पे जो है नज़रें यहाँ पे साफ साफ दिखाई दे रही है। और क्लियर जो है आपके जीवन के बारे में और आने वाले जीवन के बारे में आपकी हथेली स्पष्ट रूप से कहती हुई नजर आ रही है। सरल तरीके से बताने की कोशिश करूंगा, सरल तरीके से दिखाने की कोशिश करूंगा। इस हथेली का विश्लेषण करने से पहले एक जरूरी सूचना उन लोगों के लिए देना चाहता हूं जो हस्तरेखा शास्त्र में रुचि रखते हैं या सीख रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो उनकी सुविधा के लिए हमने एक नया चैनल क्रिएट किया है, भास्करा Palmistry दर्पण। उसमें केवल सिखाने वाली वीडियो, लर्निंग वाली और जानकारी से भरी वीडियो प्रत्येक दिन अपलोड होती हैं। उसका लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप उस लिंक को खोलिएगा, उस चैनल पे विजिट करिएगा और उस वीडियो को देख करके उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा। और जिस तरह से आप लोगों ने इस चैनल में मुझे प्यार दिया है, अपना स्नेह दिया है, अपना सपोर्ट दिया है, वहाँ भी देने की कोशिश करिएगा। हम आपके आभारी रहेंगे और आपको बहुत बड़ा फ़ायदा उस चैनल से मिलने वाला है। हस्तरेखा से संबंधित जीवन के लिए वो जो भी चीज़ें उपयोगी हैं, चाहे वैदिक संस्कृति का कोई भी पार्ट हो, उसमें हम डालने की कोशिश कर रहे हैं और बहुत सरल तरीके से डालते भी हैं। देखिएगा, हथेली पे आइएगा, सबसे पहले अंगूठे पे हमारा जो है यहाँ पे नज़र जा रही है। देखिए, ये जीवन काल में संघर्ष को दिखाता है। अगर अंगूठा इस प्रकार से आकार प्रकार हो तो संघर्ष को दिखाता है जीवन काल में। खूब मेहनत के बाद ही ऐसे लोगों के पास धन आता है। खासकर जीवन में धन कमाने की स्थिति लेट बनती है।
और देखा जाए तो थोड़ा थोड़ा बयालीसवें वर्ष की आयु से ठीक होने लगता है, लेकिन जो छप्पन वर्ष की आयु है उसके बाद बहुत सुंदर जो है समय आपका कहलाएगा, ये निश्चित है। बहुत ही सुंदर समय। थोड़ा सा ऐसे जातकों को व्यवसाय बड़ा सोच समझ करना चाहिए। ये कई बार व्यवसाय में जो है थोड़ा नुकसान को दिखाता है। अगर व्यवसाय करते भी हैं तो वो ठीक है, चलेगा, लेकिन पार्टनरशिप में नहीं करना चाहिए। और थोड़ा सा जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, पीठ का दर्द, घुटने का दर्द, कमर की प्रॉब्लम की संभावना को ये बढ़ाता है। साटिका की प्रॉब्लम, जो कमर की प्रॉब्लम होती है, उसको जो है ये बढ़ाता है। ऐसे लोगों को योगा, प्राणायाम और जो है हो सके तो ध्यान और योग क्रिया भी ऐसे लोगों को जीवन में करनी चाहिए। कुछ ध्यान और योग क्रियाएँ मैं आपको दूँगा, जिससे जो वायु तत्व है आपका, जो आपका जो है अग्नि तत्व है, जो जल तत्व है, जो आकाश तत्व है, जो पृथ्वी तत्व है, वो अनबैलेंस है, तो अपने बैलेंस में ध्यान और योग द्वारा जो है निश्चित तौर पे इन क्रियाओं द्वारा अपने स्थान पे आएँगे और बेहतरीन परिणाम आपको देंगे। यहाँ पे अगर दूसरी चीज हम देखते हैं तो जो ये रिंग फिंगर है उसका जड़ वाला अगर भाग देखें तो इसमें बहुत सुंदर रेखा दिखाई दे रही है। इतनी सुंदर स्पष्ट रेखा अगर सूर्य पर्वत पे होती है ना, तो ये व्यक्ति को गद्दी दिलाने वाले काम करता है, मान सम्मान और प्रतिष्ठा बहुत ज़्यादा दिलाती है। समाज में जो है व्यक्ति प्रतिष्ठित व्यक्ति के रूप में होता है, जो भी कार्य करता है उसमें सफलता पाता है और कहीं ना कहीं जो है बहुत सुंदर जो है व्यक्ति का जीवन उभर कर आता है, भव्य रूप से उभर कर आता है। और ख़ासकर यहाँ पे ये छोटी सी रेखा हो जो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये वाली, तो व्यक्ति को अपने क्षेत्र में बेसिक जानकारी बहुत अच्छा होता है। ये विद्या की रेखा है। लोग छोटी-छोटी सलाह लेने से लेकर बड़ी सलाह से ऐसे लोगों से लेते हैं। इतनी डीपली नॉलेज इन लोगों को होती है और जिस क्षेत्र में विद्या होती है उस क्षेत्र में जो है कार्य में बहुत बड़ी सफलता हासिल करते हैं। लेकिन अगर ये रेखा है और ये रेखा इस तरह से यहाँ पे इस हो रही है, यहाँ पे कुछ रेखाएँ यूँ जा रही है, यूँ जा रही है और कोई रेखाएँ यूँ आ रही है जैसे आपकी हथेली में है, तो इस रेखा का जो महत्व है वो महत्व खत्म हो जाता है, ठीक है ना। और खासकर ये पर्वत भी जो है इस तरह से बैठा हुआ हो और रेखा इस तरह से हो, भेदन हो रही हो, तो व्यक्ति की मेहनत का, व्यक्ति के परिश्रम का न तो उसको श्रेय मिल पाता है उसके काम का, न उसका क्रेडिट मिल पाता है। चाहे वो व्यक्ति नौकरी कर रहा हो तो ग्रोथ कम मिलती है क्योंकि उसको श्रेय नहीं मिलने देती ये रेखाएँ।
और चाहे वो जो है व्यापार कर रहा हो, फैलाव कम मिलता है, उसका क्रेडिट नहीं मिलने देता है। और जो योग्यता इस रेखा की वजह से आपके अंदर रहती है, उस तरह से चीज़ें निखर कर नहीं आती हैं, उभर कर नहीं आती हैं। चाहे आर्थिक स्थिति हो, चाहे सामाजिक स्थिति हो, चाहे कोई भी स्थिति हो, उस स्थिति में ये मध्यम भाव में रखती हैं। और इसको बहुत सरल है, सूर्योदय के समय जो क्रिया की जाती है, जो ईसा क्रिया होती है, उसको अगर करते हैं तो ये अपने आप धीरे धीरे जो है अपने अच्छे प्रभाव में आते हैं। और योग ध्यान क्रिया के द्वारा जो ये रेखा पे अलग प्रकार के निशान हैं, ये अच्छे निशान के रूप में बदल जाते हैं और इनके परिणाम जीवन में देखने को मिलते हैं। देखोगे, जब हम कर्म करेंगे तभी फल की प्राप्ति होगी, ये निश्चित है। जब आप योग क्रिया, ध्यान क्रिया करेंगे, प्राणायाम करेंगे, योगा करेंगे और ईश्वर का जो है मानसिक रूप से जो है ध्यान करेंगे और उनको अपने भाव से, ठीक है ना, समर्पण करेंगे अपने को, तो तभी जो है जीवन में जो पांच पांच तत्व हैं वो तत्व अपनी सीध में आ जाएंगे और अच्छे परिणाम देंगे। और यही आपको करना है। हथेली को देखिए, बहुत सुंदर अवस्था में देखिएगा। यहाँ पे यहाँ पे जो ये उंगली है सीधी खड़ी है बृहस्पति की, लीडरशिप के गुणों को बता रही है, व्यक्ति के अंदर अच्छे खासे हैं। ये उंगली भी सीधी खड़ी है, निश्चित रूप से मेहनती है, मेहनत में कहीं भी कोई कायरता नहीं दिखाई दे रही है। ये भी बहुत अच्छी यहाँ पे चीज़ें दिख रही हैं। ये उंगली हल्की रूप से झुकी हुई है और ये मिडिल फिंगर की तरफ झुकाई झुका हुआ इसको दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं नेम और फेम पाने की इच्छा बनी रहेगी इस और जो है ये दिखाई दे रहा है। लेकिन यहाँ पे बहुत बड़ा गैप दिख रहा है। जब शनि की साढ़े साती या ढैया चलती है तो ऐसे लोगों को प्रॉब्लम ज़्यादा देती है, ये परेशान ज़्यादा करती है। और जिस तरह से हृदय की लकीर है और यहाँ पे दो मुही हो रही है, ऐसा व्यक्ति अपने पेरेंट्सों की अच्छी सेवा करना जा करना चाहता है, सेवा भावी होता है, लेकिन इसकी वजह से जिस रूप में वो सेवा करना जानता चाहता है, जितना करना चाहता है, उस रूप में कर नहीं पाता है। इस चीज़ के और भी ये दिखाता है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो आपकी जो है बृहस्पति की उंगली से जो है अच्छी खासी बड़ी आपकी सूर्य की उंगली दिखाई दे रही है। हिम्मती स्वभाव है आपके अंदर, रिस्क लेने की क्षमता है आपके अंदर, और जो व्यक्ति हिम्मत रखता हो और रिस्क लेता हो अपने जीवन में, वो सफल जरूर होता है। और जो आयु आ रही है छप्पन वर्ष की आयु के बाद, वो आयु आपके जीवन के लिए एक गोल्डन चांस लेके आ रही है। भुनाना, अच्छी तरह से भुना, भुलाना और बहुत सुंदर जो है वो रहेगा, उसको कैश करना। दूसरी बात, ये रेखा ये उंगली बड़ी है, ऐसा जातक यशस्वी होता है। आप यशस्वी होंगे, समाज में मान प्रतिष्ठा यश पाने वाले होंगे, फेम पाने वाले होंगे, सफलतम जातक होंगे, ये निश्चित है। आने वाले समय में सफलता की प्राप्ति होगी, यश की प्राप्ति होगी, अपने कार्यों को विस्तार मिलेगा, श्रेय मिलेगा, क्रेडिट मिलेगा। थोड़ा सा जो है सूर्य को अच्छा कर लीजिएगा। एक चीज और दिखाई दे रही है, यहाँ पे जो है ये उंगली बहुत अच्छे रूप में ऊपर की ओर जो है खड़ी है, ये सीधी खड़ी दिखाई दे रही है और सूर्य उंगली के जो है पहले पूर्व तक पहुँच रही है। ये अत्यंत श्रेष्ठ कही जाती है। ऐसा जातक प्रैक्टिकल रूप से देखें तो व्यापार के क्षेत्र में होता है या नौकरी कर रहा हो तो मानी अच्छी पोस्ट पे होता है। कुल मिला के बात करें, ऐसा व्यक्ति निश्चित ही उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है, श्रेष्ठ और सफलतम व्यक्ति होता है। ऐसा जातक अपने बलबूते पर ही कुछ करने वाला होता है और यही गुण आप में एक सर्वश्रेष्ठतम स्थिति में है। देखिएगा, जब कनिष्ठा इस तरह से जो है लंबवत खड़ी होती है, सीधी खड़ी होती है, तो ऐसा व्यक्ति स्वयं उद्यमी तो होता ही है, कुछ ऐसा करने की फितरत में रहता है जिन अच्छे कार्यों के लिए लोग उन्हें सदैव याद रखें। और अपने जो मैंने रिसर्च है उसमें जो चीज़ पाई है, जिसकी ये उंगली लंबी हो आपकी बृहस्पति की उंगली से, लेकिन मिडिल फिंगर से छोटी हो, साथ में ये उंगली लंबी हो और इसके पहले पूर्व तक पहुँच रही हो, निश्चित ही अगर ग्रह स्थिति अनुकूल होती है व्यक्ति की उस समय पे जब वो ये कोशिश करता है, तो ये राजयोग को जन्म देती है जीवन काल में। और ऐसा व्यक्ति 99.9% मामले में सरकारी नौकरी की प्राप्ति करता है या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करने वाले होते हैं। अगर किसी परिस्थितिवश ऐसा व्यक्ति जो है सरकारी क्षेत्र या सरकारी नौकरी की प्राप्ति नहीं कर पाता है, तो ऐसा व्यक्ति व्यापार की तरफ जाता है और व्यापार में उत्कृष्टता हासिल करता है।
लेकिन उसमें जो है ग्रहों की भूमिका भी जो है दिखाई देती है। जैसे वर्तमान में सूर्य ठीक नहीं है, सूर्य रेखा ठीक नहीं है, तो इस राजयोग का परिणाम बेहतरीन नहीं मिलता है। अंगूठा इस प्रकार हो तो जो जो बातें मैंने बताई हैं उस तरह के परिणाम व्यक्ति को देखने को मिलता है। कुल मिला के क्या करना चाहिए, ये बताती है आपके जीवन में अच्छा योग है, राजयोग की प्राप्ति है, और उसको प्राप्त करने के लिए आपको वैज्ञानिक तरीके से जो है जीवन अपनाना होगा, जीवन को एक अनुशासनात्मक तरीके से चलाना होगा। थोड़ा बदलाव की ज़रूरत है, समय आ गया है, लेकिन बदलाव जरूरी है। अगर जीवन में उसी ढर्रे पे चलते रहेंगे तो जो है वो राजयोग राजयोग केवल हथेली में रह जाएगा, जीवन में उतर नहीं पाएगा। तो इसके लिए जो है जो सुबह की क्रिया है, सनराइज के समय की जो क्रिया है और जो ध्यान और योग क्रिया है वो जरूरी है आपके लिए। और वही क्रिया प्रैक्टिकल रूप में कैसे करते हैं, मैं ऑडियो के माध्यम से आपके व्हाट्सएप नंबर पे भेज रहा हूँ। उसके परिणाम देखिएगा, चाहे आर्थिक रूप से हो, शारीरिक रूप से हो, मानसिक रूप से हो, सामाजिक रूप से हो और व्यक्तित्व के रूप में हो, देखने की कोशिश करेगा, बहुत सुंदर रहने वाला है। यहाँ पे थोड़ा सा जो है अगर मणिबंध देखें, मणिबंध अच्छा नहीं है। मणिबंध अगर इस तरह से हो तो जीवन में संघर्ष की स्थिति ज़्यादा रहती हो। मणिबंध इस तरह से है तो कोई ना कोई चिंता जीवन में बनी रहती है, इस और ये संकेत करता है। दूसरी अगर बात देखें यहाँ पे, आपकी जो हृदय की लकीर है ये इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है और इन दोनों के बीच में ये देख रही है और इस ग्रह का प्रभाव पड़ रहा है, इस ग्रह का प्रभाव पड़ रहा है, मानी आचार्य बृहस्पति और जो है शनि का प्रभाव इस पे पड़ रहा है। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में बड़ा महत्वाकांक्षी होता है। आप भी महत्वाकांक्षी हैं, आपकी सोच सदैव परिस्थिति जैसी भी रही हो, लेकिन सोच सदैव आगे बढ़ने की रही है। गुरु का प्रभाव पड़ने के कारण आपकी जो इच्छा है वो एक टॉप लेवल तक पहुँचने की रही है, एक श्रेय पाने की रही है। वहीं शनि का प्रभाव पड़ रहा है, जिसके प्रभाव के चलते आगे बढ़ने के लिए जुगाड़ लगाना पड़े, मेहनत करना पड़े, एन केन प्रकारेण जो भी हो जाता है वो करते भी हैं, करेंगे भी, ये भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। लेकिन वर्तमान समय में देखें तो ये रेखा धीरे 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 मोटी होती जा रही है और जब ये मोटी होती जाती है ना, तो कहीं ना कहीं जो है हमारा जो इमोशन है उसमें बदलाव करना ये शुरू कर लेती है। यहाँ पे देखोगे तो इस तरह से और इस तरह से जो है चीज़ें बनती रही है। पूरा पद्म का चिन्ह नहीं है, इसलिए पद्म का जो है इसमें कोई परिणाम नहीं निकलेंगे। हाँ, ये है रहस्यमय विद्याओं की तरफ भी आकर्षित ज़्यादा करता है और बृहस्पति का प्रभाव पड़ रहा है तो उस और व्यक्ति उसको गहराई से समझना चाहता है, उस और उसका रिसर्च करना चाहता है। और कहीं ना कहीं ऐसा व्यक्ति एक समय आता है कि दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व लिए होता है। एक समय आता है कि व्यक्ति उसमें निपुणता हासिल कर रहा होता है और इस व्यक्ति की भक्ति जो है ना दूसरों से थोड़ा डिफरेंट होती है, अलग तरह की होती है, जो हर व्यक्ति की समझ में नहीं आती है। लेकिन ये साइन अच्छा है, ये साइन बढ़िया है, ये इसको हम बुरा नहीं मानेंगे, ये अच्छा है हस्तरेखा शास्त्र की तरफ से देखा जाए तो। लेकिन एक रेखा इधर से आके और इसमें समाहित हो रही है, ये निम्न मंगल का क्षेत्र है, इस रेखा को अच्छा नहीं माना जाता है। साथ में आप ध्यान से देखें तो बृहस्पति का ढलाव जो है शनि की तरफ है। कहीं ना कहीं पारिवारिक समस्याएँ जन्म ले सकती हैं, कहीं ना कहीं ये रेखा है तो दाम्पत्य जीवन का जो सुख है उस भोग में कमी आ सकती है मंगल के कारण। और साथ में शनि इस तरह से बहुत ज़्यादा उभरा हुआ है तो बेवजह की चिंताएँ रह सकती हैं। जीवन में व्यक्ति कई बार दुखी हो जाएगा और नौकरी चाकरी का अगर कर रहा हो, चाहे किसी भी क्षेत्र में हो, काम सारा वो करके जाए देगा, श्रेय कोई और ले जाएगा, और जिससे जो है तनाव की स्थिति जो है शुरू हो जाएगी, कहीं ना कहीं अड़चने आएंगी। बेवजह है कि सब कुछ सही चल रहा होता, अचानक कुछ ऐसी मेल आ जाती, कुछ ऐसी अड़चन आ जाती, कुछ ऐसा हो जाता है जिससे तनाव की स्थिति को बढ़ा देता है। बेवजह की चिंताएं कहीं ना कहीं और स्थिर कर लेता है। कहीं ना कहीं जीवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी करने का ये कार्य कर लेता है। तो इसके लिए जो है भाग्य स्थान को ठीक करना बहुत जरूरी होता है। और मंगल का भी हिसाब किताब देखना है, बृहस्पति का भी हिसाब किताब देखना होता है। यहाँ पे अगर इसको देखें, हाँ बहुत बड़ा त्रिकोण बन रहा है, इसका मतलब ये निश्चित है कि अचल संपत्ति प्राप्त करेंगे, अचल संपत्ति की बहुत अच्छी प्राप्ति होगी, ये चीज़ दिखा रही है। मस्तिष्क रेखा देखिए इस तरह से यहाँ पे जाती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ यहाँ पे एक जौ का आकार बन रहा है। जीवन के शुरुआत में थोड़ा मानसिक रूप से ये हल्के रूप में लगता है कि प्रॉब्लम शुरू कर सकता है, लेकिन वो समय चला गया है। ये थोड़ा धनुषाकार है और ऊर्ध्व चंद्रमा पे ये जा रहा है। रेखा अच्छी है, लेकिन कुछ मामलों में केवल केवल और केवल कल्पनाएं सोचने का कार्य चल रहा है। हाँ, क्रिएटिविटी बहुत अच्छी है, क्रिएटिव है, कल्पना शक्ति बहुत अच्छा है, लिखने लखने का काम करते हैं तो उसमें कविताएं, गीत वगैरह ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छा लिख लेता है। राइटिंग स्किल्स अच्छी होती है व्यक्ति की, और कहीं ना कहीं यहाँ से ये रेखा भी जारी हो तो ये प्रोग्रेस रेखा कहलाती है। राइटिंग स्किल्स के साथ साथ नेतृत्व क्षमता के गुण भी होते हैं व्यक्ति के अंदर, ये भी दिखाई दे रही है, क्रिएटिविटी भी दिखाई दे रही है। एक लंबी और हवाई यात्रा का मौका भी ऐसे लोगों को मिल सकता है, इसकी संभावना भी ज़्यादा दिखाई दे रही है। बौद्धिक स्तर अच्छा है, लेकिन चिंतातुर स्वभाव को भी देता है ये कई बार। हाँ, एक चीज़ और है, यहाँ से करियर और धन की रेखा देखें तो इस तरह से निकलती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन एकाएक ही जो है हृदय रेखा में समाहित हो रही है, आगे नहीं बढ़ रही है। और जब ये हृदय की रेखा में समाहित हो जाती है तो व्यक्ति भावनाओं के वशीभूत हो जाता है, भावनाओं में आकर त्वरित रूप से गलत निर्णय किसी न किसी प्रकार ले लेता है और उसी निर्णय के कारण कहीं न कहीं चाहे आंशिक रूप से हो चाहे जो है बृहद रूप से हो, अपनी जो डेवलपमेंट है, अपनी जो प्रोग्रेस है, उसको अवरुद्ध करने का स्वयं काम करता है। तो इसके लिए आपको चाहिए कि धन और करियर के मामले में विशेषकर सजग रहना चाहिए। वैसे छप्पन वर्ष के बाद सजग रहने की आवश्यकता नहीं है, उसके बाद तो गोल्डन टाइम है, आपका अपना टाइम है, उसको आप भुना के चलिएगा, बहुत सुंदर रहेगा। एक रेखा यहाँ से निकल रही है, ये भी बहुत अच्छी है, शनि की तरफ जा रही है, ये अच्छा कार्य करती है, लेकिन ये रेखा इसको काट रही है तो इसके महत्व को ये खत्म कर रही है। एक रेखा इस तरह से है, ये रेखा भी बहुत अच्छी है, व्यक्ति के व्यक्तित्व को देती है, लेकिन कहीं ना कहीं जो अच्छी रेखाएं बन रही हैं उन रेखाओं को कोई एक रेखा आके जो है समापन कर रही है। हाँ, ध्यान से देखें, इधर से जो है यूं देखें एक वर्ग बन रहा है ये, और शनि पर्वत पे है, और शनि पर्वत पर वर्ग बने तो मनुष्य की दृष्टि से इसे अच्छा माना जाता है। ऐसा व्यक्ति बार बार भी मौत के मुंह में भी चले जाए तो भी आश्चर्यजनक रूप से बाहर निकल जाता है, उस स्थिति से, उस परिस्थिति से उसको भी दिखाता है ये। साथ में अगर देखें तो जीवन की जो लकीर है आपकी इस तरह से आती हुई और यूं जा रही है, और ये मणिबंध क्षेत्र पे जाती हुई दिखाई दे रही है। अपने जन्म स्थान से दूर ही ऐसा व्यक्ति प्रगति कर लेता है, और ज़्यादातर अगर देखा जाए विदेश यात्रा का भी ऐसा व्यक्ति चाहे तो लाभ की प्राप्ति होती है। एक रेखा इस तरह से आती हुई दिखाई दे रही है, शुक्र से चंद्रमा की ओर आ रही है। कहीं ना कहीं जो है विदेश यात्रा मिलेगी पक्का, ये मोहर से लगा लेती है, अगर व्यक्ति चाहे तो, न चाहे तो वो बात अलग होती है। हाँ, एक रेखा इस तरह से जाती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब ये कहाँ घूम रही है जरा देखें इसको, ये इधर से जा रही है, यूँ जा रही है, बस ये बुध पे जा सकती है या जो है सूर्य पे जा सकती है, लेकिन जब जाएगी तभी इसका परिणाम आएगा। अभी ये यहीं तक है। व्यापारिक अगर हम कहें सोच ज़्यादा बढ़ा रही है लेकिन व्यापार को कम दे रही है, तो यही परिणाम इसके देखने को मिल रहे हैं। हाँ, एक रेखा आपकी इधर है, यहाँ पे देखा जाए तो एक वर्ग का शानदार साइन बन रहा है। अचल संपत्ति का बहुत अच्छा लाभ मिलेगा, इसकी ओर ये संकेत कर रहा है। और ये रेखा है आने वाले छप्पनवें वर्ष के बाद से दूसरों का सहयोग भी आपके अंदर बहुत अच्छे रूप में मिलेगा। जीवन में ईश्वर की जो कृपा बनी हुई है आपके ऊपर, अगर उसको देखा जाए तो वो फलीभूत होती हुई दिखाई दे रही है। ये लकीर ये भी इंगित कर रही है, वैसे आपके अंदर प्रतिभा बहुत अच्छी है, तीव्र बुद्धि के आप मालिक हैं। जो सोचने और समझने की शक्ति है वो आप में विशेष रूप से है। और ऐसा व्यक्तित्व भी है कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखते हैं और रखेंगे। आपका व्यक्तित्व आने वाले समय में और भी अच्छे रूप में निखर कर आ जाएगा, अच्छा खासा प्रभावशाली रहने वाला है और अचल संपत्ति का लाभ भी आपको प्राप्त होगा। ये आपकी हथेली यहाँ पे बता रही है। मनी आने वाला जीवन वास्तव में आपकी मुट्ठी में है। थोड़ा सा कुछ एलिमेंट, कुछ ग्रह स्थिति कुछ समय तक के लिए और ये कलाई वाला भाग संघर्ष और चिंता का भाव भी रखेगा, लेकिन कुछ समय के लिए। अंगूठे का नीचे का भाग देखा जाए, इसको शुक्र का पर्वत कहते हैं। ये हमारी हथेली में बैठने वाले सेकंड आचार्य हैं, दो आचार्य बैठते हैं, ये सेकंड हैं और ये शुक्राचार्य जी हैं, ये दैत्यों के गुरु हैं, दैत्य गुरु, लेकिन भगवान शंकर के ये शिष्य हैं। और हमारी हथेली में कला है, सौंदर्य है, सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन के लिए इसका पुष्ट और सुंदर होना बहुत ज़रूरी है। सच स्थिति में देखें, आप लोग भी सरल स्थिति में अगर देखें तो ये सुंदर रूप से उभरा हुआ दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में है। ये तेजस्वी होंगे आप, आपकी पर्सनालिटी, व्यक्तित्व भी बहुत ठीक होगा और जो सुंदरता और आकर्षण वाला पार्ट है वह आपके अंदर विदित होगा। हर परिस्थिति को झेलने की क्षमता भी है। लेकिन यहाँ पे बहुत सारी रेखाएँ भी यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। और जब शुक्र पर्वत पर रेखाएँ बनती है ना, एक दो चार बने कोई बात नहीं, जब ज़्यादा बनती है ना तो किसी न किसी रूप चीज़ के लिए व्यक्ति बहुत ज़्यादा सोच रहा होता है, उस स्थान पे चिंता भी कर रहा होता है और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम के बाद भी जो है निखार व्यक्ति के जीवन में उसके हिसाब से नहीं आता है। इस चीज़ को ये दिखाता है। कहीं ना कहीं थोड़ी सी मानसिक स्थिति को भी ये दिखाता है, ज़्यादा सोचने की, थोड़ा तनाव की स्थिति को भी ये दिखाता है। और इसको बहुत सरल है ठीक करना। हाँ, ये भाग अच्छा है, लेकिन देखिएगा यहाँ पे अगर गुणा का चिन्ह है, स्टार का है, तो धन संपत्ति का लाभ मिलेगा। फोटो में पूरा नहीं दिख रहा, आप ध्यान से देखिएगा। अगर ये स्टार है तो आपको अचल संपत्ति का लाभ मिलेगा। ये अगर ये कट है तो थोड़ा सा जो है वाद विवाद से दूर रहे और ज़्यादातर जो है भाई बंधुओं के मामले में, संपत्ति के मामले में थोड़ा उलझन से दूर रहें। ये कोर्ट कचहरी का मामला भी बनाता है, लेकिन अभी क्लियर नहीं है ये स्टार है या वो है। मुझे तो स्टार लग रहा है कि अचल संपत्ति का आपको लाभ मिलेगा। ये स्थान बहुत सुंदर है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, आत्मविश्वास बहुत सुंदर रहेगा, डगमगाएगा नहीं, एनर्जेटिक स्वभाव बन रहेगा। जब किसी से मिलेंगे तो एनर्जी के साथ मिलेगा, दूसरा भी कंफर्ट फील करेगा। हाँ, थोड़ा ये पर्व देखिए शनि से मिल रहा है और कहीं ना कहीं जो है पारिवारिक समस्याएँ जन्म ले सकती हैं इस और जो है ये दिखाई दे रहा, ये ठीक नहीं है। इसके बारे में मैंने बता भी दिया है कि बेवजह की चिंताएँ वगैरह ये देता रहता है जीवन में, और ये भी ठीक नहीं है। हाँ, ये ठीक है, ये ठीक है, वाणी की शक्ति को निरंतर बढ़ा रहा है। जो भी भौतिक सुख सुविधाओं का आप भोग कर रहे हैं, यही पर्वत की वजह से कर रहा है। जो आपके अंदर सुंदरता है, निखार है, वाणी की सौम्यता है, वो इसी का कारण है, क्योंकि ये राजकुमार है। तन की मन की जो सुंदरता बनी हुई है, ये इसी के कारण यहाँ पे दिखाई दे रही है। और चंद्रमा भी आपका बहुत सुंदर है, चंद्रमा में कोई खराबी नहीं है, क्रिएटिविटी बहुत अच्छी है, क्रिएटिव है, जीवन काल के लिए अच्छी योजनाएँ बना रहे। शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी इसी की वजह से अच्छा है। और जीवन में जो सकारात्मक सोच बनी हुई है, जो आगे जो है मन को प्रफुल्लित ये कर रहा है, मजबूती की स्थिति में ला रहा है, शरीर का हार्मोनल सिस्टम को अच्छा कर रहा है आने वाले समय के लिए, ये इसी की वजह से है।
देखा जाए तो हथेली आपकी बहुत अच्छी है, थोड़ी सी जो है आपको जीवनचर्या हल्के रूप में टर्न देने की और है, थोड़ा सा जो है जीवनचर्या बदलने की यहाँ पे ज़रूरत है, हल्के रूप में बस थोड़ा सा कर्व लेना है और जीवन बहुत सुंदर चलने वाला है। सूर्य को ठीक करेंगे तो हर जगह जो है आपके कार्यों का विस्तार होगा, आपको श्रेय मिलेगा अपने कर्मों का, आपको क्रेडिट मिलेगा और जो है प्रसिद्धि भी मिलेगी। आर्थिक स्थिति से लेके सामाजिक स्थिति से लेके पारिवारिक स्थिति से लेके और जो है मन की स्थिति, तन की स्थिति से लेके सभी चीज़ में बढ़ोतरी होगी। बस थोड़ा सा सूर्योदय के समय योगिक क्रियाएं और थोड़ा सा जो है आप प्राणायाम और जो ध्यान क्रिया जरूरी है और ये हर कोई कर सकता है। मैं बहुत सुंदर तरीके से दूंगा, करने की कोशिश करें, बहुत सुंदर आपको परिणाम मिलेंगे। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।